नमस्कार, NMF news पर आप सभी का बहुत स्वागत। मैं हूं आपके साथ Abhishek pundir. जैसे जैसे वक्त बदल रहा है वैसे ही वैसे Cyber crime करने के तरीके बदल रहे हैं। अब लोग आपसे ओटीपी मांगकर पैसे अपने खाते में ट्रांसफर नहीं करते हैं, बल्कि आप ही के घर में आप ही को कैद कर देते हैं और आप मजबूर हो जाते हैं पैसे देने के लिए। पिछले लगभग 6 महीने से एक शब्द आप सुन रहे होंगे, डिजिटल अरेस्ट, जिसमें आपका ही घर होता है, आप ही उसमें बंद रहते हैं, आपका ही पैसा होता है और आप अपनी मर्जी से उसे ठगों को सौंप देते हैं। फिलहाल एक केस आया जिसमें एक 50 साल की, इंदौर से एक केस आया, 50 साल की कारोबारी थे, एक उनकी पत्नी थी, वो लगभग 3 दिन तक डिजिटल अरेस्ट रही और 1 करोड़ 60 लाख रुपए उन्होंने उन लोगों को दे दिए जो लोग उनके सामने ईडी के अधिकारी बनकर बैठे थे। इसी खबर को ज्यादा विस्तार देने के लिए मेरे साथ मौजूद है हमारे वरिष्ठ सहयोगी धर्मेंद्र द्विवेदी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
जिस तरीके से अब ये डिजिटल अरेस्ट के मामले बढ़े हैं, बचाव के जो तरीके हैं वो सरकार सुझा रही है, बहुत सारे प्रोग्राम्स चल रहे हैं, लेकिन बावजूद इसके भी एक मैच्योर आदमी कैसे डिजिटल अरेस्ट के जाल में फंस जाता है?
सबसे बड़ी बात यह है कि ये आपको डर बेच, मतलब डराते हैं।
हम्म
किसी भी इंसान से कोई काम करवाना है तो उसको डराओ आप, और डर जब होता है तो इंसान की सोचने समझने की क्षमता खत्म हो जाती है।
हम्म हम्म
वो आपको इतना डरा देंगे कि आपके ऊपर ये केस हो गया है, आपको जेल भेज देंगे, आपको बंद कर देंगे। तो इस तरह डरा करके पहले वो ट्रैप में लेते हैं।
हम्म
और जो डिजिटल अरेस्ट करते हैं ऐसे अपराधी बहुत शातिर होते हैं, उनको पता है कि लोगों की मानसिकता से कैसे खेलना है।
हम्म
और उसका सबसे बड़ा हथियार होता है, आपने सोचा कि भाई डिजिटल अरेस्ट करते हैं तो कहते हैं एक मिनट भी कैमरा बंद नहीं करेंगे आप यहाँ से हिल के नहीं जाएंगे, उठ के नहीं जाएंगे, किसी से बात नहीं करेंगे आप।
हम्म हम्म
जब करते हैं तो ऐसा किया जाता है, तभी आप 3-3 दिन तक लोग ऑन करके बैठे रहते हैं कैमरा, 2-2 दिन तक, जैसी आप चर्चा कर रहे हैं।
हम्म सोना, खाना पीना, कुछ भी करना कैमरे के सामने।
हाँ, कैमरे के सामने, कैमरे के सामने रहें। ये क्यों करते हैं? इसके पीछे की एक वजह है। आपसे उन्होंने बात की, आपको डराया, आपको अपने प्रभाव में लिया और आप उस जोन में पहुंच गए जहां से आपके दिमाग पे डर हावी हो गया।
हम्म हम्म
अब आपकी सोचने समझने की क्षमता खत्म हो गई। तो आप नहीं सोचेंगे कि मैं किसी को फोन करके मदद मांगूं या मैं चला जाऊं, या ये जो सामने बैठा हुआ ये ईडी का अधिकारी है भी या नहीं, ये आप सोच ही नहीं पाते हैं।
हम्म हम्म
क्योंकि और जैसे आप हटेंगे वहां से तो आपका दिमाग थोड़ा सा डाइवर्ट होगा, डाइवर्ट होगा तो आप चीजें सोचेंगे, उसको एनालाइज करेंगे सिचुएशन को, तो वो नहीं करने देते आपको।
हम्म हम्म हम्म
तो इसलिए कोई भी व्यक्ति जो पढ़ा लिखा भी है वो एक बार उनके ट्रैप में अगर आ गया तो ऐसा उसका ब्रेन वॉश करते हैं कि उनको लगता है कि सब कुछ सही है। ये
ये हिंदुस्तान की पैदाइश है डिजिटल अरेस्ट या कहीं बाहर से आया है?
नहीं, हमारे यहाँ ही है, ये यही है, बाहर कहीं नहीं होता।
अच्छा।
इसी देश के जो ठग हैं, जो जामताड़ा सुना आपने, जो नए नए तरीके ईजाद होते हैं।
हम्म
एक्चुअली जो ये ठग होते हैं, जो ये स्कैमर्स हैं, वो पुलिस से, हमसे, आपसे बहुत आगे सोचते हैं।
हम्म
और आगे सोचने का नतीजा है कि वो नए नए तरीके ईजाद करते हैं। अब ओटीपी की बात थी, ओटीपी वाला दुनिया जान गई।
हम्म। बंद हो गया।
लिंक वाली बात थी, दुनिया जान गई कि लिंक मत क्लिक करो। इतना अवेयरनेस सरकार ने फैलाई, लोगों ने किया, एनजीओज ने किया, तो अब वो पुराने हो गए, अब उनके तरीके सब जान चुके हैं, उनके झांसे में नहीं आ रहे हैं लोग। तो अब उन्होंने डिजिटल अरेस्ट का एक नया तरीका शुरू किया हुआ है।
हम्म। हम्म।
अब लोगों को ये नहीं पता, जो पढ़े लिखे लोग हैं वो शायद जानते हो, बाकी लोगों को ये नहीं पता कि डिजिटल अरेस्ट जैसा कोई टर्मिनोलॉजी ही नहीं है कानून में।
हम्म।
कानून में कोई टर्म नहीं डिजिटल अरेस्ट की, फिर भी लोग जो है हो रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये कहीं ना कहीं जागरूकता की कमी है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है।
हम्म।
अगर लोग समझें कि भाई डिजिटल अरेस्ट क्या होता है, कौन सी एजेंसी है जो किसी को फोन पे अरेस्ट कर लेगी, बैठा लेगी आपको, ईबीआई हो, सीबीआई हो, ईडी हो, कोई भी हो, या मैं कह रहा हूं कि लोकल थाना हो आपका, उसको भी आपसे पूछताछ करनी है तो आपको सम्मन भेज के फोन करके आपको थाने बुलाएगा।
हम्म।
ये नहीं कहेगा कि फोन ऑन करके बैठ जाओ और हिलना मत।
हम्म। हम्म।
तो ये सिर्फ मानसिकता का खेल है, लोगों को मेंटली वीक कर देना, उनको इतना डरा देना कि वो कोई भी सोचने समझने की क्षमता खत्म हो जाना उनकी।
ये सर रेकी भी करते होंगे पहले, अगर किसी को डिजिटल अरेस्ट करना है उसकी पहले पूरी कुंडली खंगालते होंगे तभी करते होंगे ना कि भाई आपका बेटा मेरे पास है या बेटा फंस गया, बेटी फंस गई, जो भी कुछ हुआ,
बिल्कुल करते हैं, बिल्कुल करते हैं, हाँ बिल्कुल करते हैं, बिना रेकी के कुछ नहीं।
प्री प्लान्ड होता है मतलब सब कुछ,
प्री प्लान, बिल्कुल प्री प्लान होता है। डेटा, आपका डेटा आज की डेट में कहीं भी सुरक्षित नहीं है, हर जगह अवेलेबल है।
वो हर जगह अवेलेबल है।
उस डेटा से निकालना आपके बारे में कि आपका नाम कार्तिक पुंडीर है, आप कहाँ रहते हैं, एड्रेस, बेचने वाले बहुत हैं इस देश में, सब मिल जाता है।
हम्म।
क्या एज है आपकी, कई कई बार कमियां रह जाती हैं, कुछ ऐसे भी केसेस आए जिसमें इनका होमवर्क कमजोर था।
हम्म। हम्म।
अब सपोज करो किसी को फोन किया, मेरे एक परिचित को फोन किया, ऐसे ही कॉल आया कि आपका बच्चा जो है वो थाने में है और उसने जो है गलत काम किया है कुछ, तो आप पैसा दीजिए नहीं तो हम उसको जेल भेज देंगे आगे।
हम्म। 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 हम्म।
बच्चा उसका छोटा स्कूल में पढ़ने वाला, तो उसको उन्होंने बोला।
हम्म।
अब वहां पर उनका होमवर्क कमजोर था।
हम्म।
वो बच्चा क्या था, वो बाप के सामने घर में बैठा हुआ सोफे पे, तो उसने कहा ठीक है जो करना है कर लो, तो वहां फ्लॉप हो गया।
हम्म। हम्म।
अब इसी में किसी का बच्चा घर से बाहर होता उस समय तो घबरा जाता कि भाई मेरे बच्चे ने क्या गलत कर दिया, थाने में पुलिस क्यों पकड़ के ले गई उसको।
वो घबरा जाता। हम्म।
तो ये सब होमवर्क करते हैं, लेकिन कई बार होमवर्क गलत भी होता है। लेकिन ये फैक्ट है कि वो पता करते हैं कि आपकी इनकम ग्रुप क्या है, आप क्या करते हैं, कहाँ रहते हैं, कितने मेंबर हैं आपके, सब कुछ बहुत आसान है पता करना। इस जमाने में सब कुछ एक्सपोज्ड है और लोग खुद अपनी जानकारियां, अपनी चीज साझा करते हैं कि मैं गोइंग फलाना, गोइंग धमाका, जो यहाँ जा रहा हूं, वहां जा रहा हूं, यहाँ खा रहा हूं।
बिल्कुल साझा करते हैं। हम्म।
बहुत आसान है किसी को ट्रैक करना।
बिल्कुल, सार्वजनिक तो है ही, पर्सनल चीजें भी लोग शेयर करते हैं सोशल मीडिया पर।
हाँ, पर्सनल चीजें शेयर करते हैं। हाँ,
आखिरी सवाल सर मेरा, बचें कैसे? क्योंकि जो क्राइम करने के तरीके हैं वो बदलते रहेंगे, पर लेकिन क्राइम बंद नहीं होगा, इतना तो हम समझ गए हैं। क्राइम बंद नहीं होगा, तरीके बदलेंगे, तो बचें कैसे?
बचने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप अपने कॉमन सेंस का इस्तेमाल करें और थोड़ा सा पढ़ें, जागरूक रहें।
हम्म। हम्म।
आपको ये पता होना चाहिए कि डिजिटल अरेस्ट जैसी कोई चीज होती ही नहीं है,
सर भाई फिलहाल मतलब इस तरीके की ठगी चल रही है, ये भी पता होना चाहिए।
चल रही है, ये भी पता हो, वो तभी पता होगा जब केसेस आ रहे हैं, रोज अखबार में छप रहा है, रोज टीवी में खबरें आ रही हैं, उसके बाद भी अगर आपको पता नहीं तो इसका मतलब कि आप जागरूक होना नहीं चाहते।
हम्म हम्म
तो बचने का सबसे अच्छा तरीका तो जागरूकता है। और ये चीज समझ लें जो भी चैनल या NMF के माध्यम से या किसी के माध्यम से, कि कोई भी सरकारी एजेंसी डिजिटल अरेस्ट नहीं कर सकती, कानूनी तौर पर कोई राइट नहीं है उसको।
ठीक है,
तो इस चीज को आप समझ लें। आगे से कोई कहे कि आप डिजिटल अरेस्ट हैं तो उसको आप दो बातें कहें और बोले कि मैं पुलिस को फोन लगाता हूं, तब बात करते हैं।
ये आपने बड़ी सही चीज की। कानून में कोई प्रावधान ऐसा नहीं है कि आपको डिजिटल अरेस्ट किया जाए।
कोई प्रावधान नहीं है। हाँ,
अगर आपको बुलाया जाएगा तो पर्सनली बुलाया जाएगा, मैनुअली बुलाया जाएगा, फिजिकली मतलब बुलाया जाएगा।
पर्सनली बुलाया जाएगा, मैनुअली बुलाया, बिल्कुल हाँ।
बहुत बहुत धन्यवाद सर इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए। तो डिजिटल अरेस्ट जो शब्द चल रहा है वो बड़ा खतरनाक है, क्योंकि बड़े बड़े लोग, मैच्योर लोग, बड़े बड़े अधिकारी लोग इसमें फंस जा रहे हैं। सिर्फ उन्हें डर बेचा जाता है और उस डर को वो कहीं ना कहीं खरीद लेते हैं। और एक बार आपने वो डर खरीदा तो जैसा सर ने बताया कि आपकी जो सोचने समझने की शक्ति है वो क्षीण नहीं होती बल्कि खत्म हो जाती है। आपका ध्यान सिर्फ उस फोन पर होता है, उस कैमरे पर होता है। तो जागरूक रहें सबसे पहली बात, और दूसरा इस चीज को समझें कि डिजिटल अरेस्ट जैसी कोई चीज कानूनी तौर पर सर्वाइव नहीं करती। सर बहुत बहुत धन्यवाद आपका एक बार फिर से।
Thank you.
दर्शकों आपको चर्चा कैसी लगी कमेंट कर जरूर बताइएगा। धन्यवाद।